Hello guys, welcome back to my YouTube channel MDZ allround. तो दोस्तों SPPU Pune University Savitribai Phule Pune University इस वीडियो के अंदर एडमिशन प्रोसीजर के बारे में डिस्कस करने वाला हूं। बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूजन हो रही, क्वारी हो रही कि हमें कहां एडमिशन करना है, क्या क्या आपका डॉक्यूमेंट्स लगेगी और कैसे आपको डॉक्यूमेंट को सबमिट करना है। तो उस स्टूडेंट के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है, काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट रहने वाली है। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा, क्योंकि आपके फ़ायदे के लिए, आपके हित के लिए ही वीडियो है। और जो न्यू चैनल विजिट करें प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। और इस वीडियो के अंदर मैं डिस्कस करने वाला हूं एडमिशन प्रोसीजर से लेकर के फी स्ट्रक्चर तक, MSc specially for MSc chemistry student, जो एमएससी केमिस्ट्री में जिसका मेरिट लिस्ट में नेम आ चुका है तो उस स्टूडेंट का ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। जो एमएससी मैथमेटिक्स है, एमएससी फिजिक्स है, उसके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। जो एडमिशन प्रोसीजर है तो ऑलमोस्ट सबका सेम ही रहता है, बट फी स्ट्रक्चर जो है वो मैं बताने वाला हूँ एमएससी केमिस्ट्री वाले स्टूडेंट के लिए। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस पॉइंट को आप देख सकते हैं, सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी का इंस्ट्रक्शन है कैसे आपको एडमिशन प्रोसीजर करना है और कहाँ आपको करना है और लास्ट डेट कब तक रहेगी। पूरा डिटेल वाइज में ए से लेकर जेड तक मैं डिस्कस करूंगा इस वीडियो के अंदर। आप सभी स्टूडेंट क्वारी इस वीडियो से ही सोल्व हो जाएगा। तो यहाँ पर आप रीड कर सकते हैं, student on the merit list waiting list should the following step to complete provisional admission process. जिस स्टूडेंट का मेरिट लिस्ट में नेम और अपना मार्क्स मेंशन कर रखा है तो उस स्टूडेंट के लिए कैसे आपको एडमिशन करना है। तो यहाँ पर सबसे फर्स्ट पॉइंट में आप देख सकते हैं, fill in the admission form and upload necessary. क्या क्या आपका डॉक्यूमेंट्स आपका अपलोड होगा। यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट में आप देख सकते हैं, student on the merit list should use apply button which display in apply admission column. तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर जो मेंशन कर रखा है, इससे पहले मैं आपको छोटा सा इन्फॉर्मेशन देता हूँ, तभी आपको समझ में आएगा, इस पॉइंट आपको समझ में आएगा, ठीक है। सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे लॉगिन करना होता है। आप SPPU Pune University का ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है, जहाँ पर आपने लॉगिन करते हैं, वहाँ पर आईडी, अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड देकर के लॉगिन करना पड़ता है। वहाँ पर आपको पहले विजिट करना है, वहाँ पर आपको ईमेल आईडी और पासवर्ड और कैप्चा दे के लॉगिन करना है। जैसे आप लॉगिन करोगे तो आपका पूरी पोर्टल ओपन हो जाएगा, आपका खुद का जो पोर्टल है जहां से आपने एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप किया था, पूरा पोर्टल ओपन हो जाएगा और वहीं से आपको सारा डॉक्यूमेंट को सबमिट करना है। और जो भी डॉक्यूमेंट सबमिट करना है, फी पेमेंट करना है, सबके सब ऑनलाइन फी पेमेंट करना है। हाँ, लॉगिन जैसे आप करोगे तो लॉगिन करने के बाद आपको एक इंस्ट्रक्शन देखने को मिलेगा, आपको लेफ्ट साइड में स्क्रीनशॉट देखने को मिल जाएगी। तो वहाँ पर स्क्रीनशॉट आप देख सकते हैं, यह स्क्रीनशॉट किसी स्टूडेंट का ही है। तो मेरे पास किसी भी स्टूडेंट का पासवर्ड और आईडी और पासवर्ड नहीं था, तो अगर आईडी पासवर्ड होता तो मैं और अच्छे से बताता, बट ये भी मैं आपका स्क्रीनशॉट किसी स्टूडेंट का ही है, तो यहाँ से भी आपको समझाने के लिए स्क्रीनशॉट मैं अटैच कर रहा हूँ कर रहा हूँ ताकि आपको समझ में ईजी वे में आ जाए। हाँ, लॉगिन करने के बाद आपको इंस्ट्रक्शन मेंशन कर रखेगा और उसको आप स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आप अब इसको रीड कर सकते हैं, इस पॉइंट को आप रीड कीजिए, आपको मैं समझा देता हूँ कि student on the merit list should use apply button which is display apply for admission column and dashboard of online application. A student can access the online application dashboard by using the registration Login and ID password. मैंने आपको बता दिया कि आपको लॉगिन करना है और आईडी पासवर्ड देकर आपको लॉगिन कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे भी वही मेंशन कर रखा है, ठीक है। तो सबसे पहले आप जैसे आप लॉगिन करोगे तो लॉगिन करने के बाद आपको एक इंस्ट्रक्शन दे, देखने को मिलेगा। आपने देख लिया इंस्ट्रक्शन, आप स्क्रीनशॉट में भी इंस्ट्रक्शन आप देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद स्क्रॉल करोगे तो स्क्रॉल करने के बाद आपने जो सब्जेक्ट में अप्लाई किया था उस आप सब्जेक्ट के सामने आपका अप्लाई बटन देखने को मिलेगा। यहाँ पर भी स्क्रीनशॉट आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में। जैसे आपका अप्लाई बटन देखने को मिलेगा, आप स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं अप्लाई बटन देखने को मिलेगा, तो आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर सेकंड पॉइंट पर आप देख सकते हैं, after clicking the applying button fill in the necessary in the admission form and the click the proceed to next button. तो जैसे आप अप्लाई पे क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद तो आपको कुछ एडमिशन फॉर्म देखने को मिलेगा। यहाँ पर स्क्रीनशॉट देख सकते हैं, उसमें काफी कुछ रिक्वायरमेंट होता है, वहां पर आपको फिल करना होता है। जैसे आपको रहेगा इसमें do you want to apply for hostel, या फिर do do you want to apply for scholarship, या फिर do you want to apply for earn and learn scheme. और उसके बाद आपको नेम आएगा, गार्जियन का नेम आएगा और एड्रेस देखने को मिल जाएगी। पूरा डिटेल वाइज में एक एडमिशन फॉर्म बन के आ जाएगा आपके सामने। और जैसे आप उसको फिल कर दोगे तो फिल करने के बाद आपको दो ऑप्शन देखने को मिलती है, एक प्रोसीड टू नेक्स्ट बटन देखने को मिलेगी और उसके ऊपर आपको देखने को मिलेगा अपडेट। तो अपडेट भी कर सकते हैं अगर आपको कोई कोई एडमिशन फॉर्म में कोई मिस्टेक हो गया होगा उसमें करेक्शन कर दीजिए, करेक्शन करने के बाद अपडेट भी कर सकते हैं। हाँ, फिर उसके बाद पूरी कंप्लीट हो जाएगी, सब कुछ करेक्ट है। फिर करेक्ट होने के बाद आप प्रोसीड टू नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पर स्क्रीनशॉट भी आप देख सकते हैं, आपको साइड में स्क्रीनशॉट देखने को मिल जाएगा ताकि आपको समझने में आसानी हो जाए। जैसे आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि upload document, once all the documents uploaded click and send for department approval button. जैसे ही आप प्रोसीड टू नेक्स्ट बटन पर क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स जो होंगे, रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट्स जो होंगे वो वहाँ पर आपको सबमिट करना है। हाँ, सबमिट करने से पहले आपका डॉक्यूमेंट के बारे में इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होगी और कैसे आपको डॉक्यूमेंट को सबमिट करना है और आपको कौन-कौन सी डॉक्यूमेंट्स आपका रिक्वायरमेंट होगी।
तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं
रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट्स क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट्स लगने वाली है। तो फर्स्ट पॉइंट में आप देख सकते हैं कि attested true copy of domicile certificate of Maharashtra state या फिर Maharashtra state board of secondary school certificate education. तो आपको पहले यहाँ पर देख सकते हैं एसएससी और एचएससी मतलब कि सीनियर सेकेंडरी स्कूल का आपको सर्टिफिकेट देना है और उसके बाद आपको हायर सेकेंडरी स्कूल का सर्टिफिकेट देना है। वहाँ पर आपको मेंशन रहता है डोमिसाइल सर्टिफिकेट। तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट एक्स्ट्रा आप देने की ज़रूरत नहीं है, यही इसी में से आपको हो जाता है सीनियर सेकेंडरी या टेंथ बोल सकते हैं या फिर हायर सेकेंडरी या फिर ट्वेल्थ बोलते हैं, उसका सर्टिफिकेट दोगे तो वहीं से आपको कंफर्म हो जाता है डोमिसाइल सर्टिफिकेट। और यहाँ पर अटेस्टेड ट्रू कॉपी दे रखा है, मतलब अटेस्टेड ट्रू कॉपी का मतलब ये होता है कि पहले आपको जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होगा उसको आपको जीरोक्स करा लेना है। जीरोक्स पे आपको वहाँ पर सिग्नेचर, नीचे में आपको सिग्नेचर करना है, डॉक्यूमेंट्स के एकदम नीचे सिग्नेचर करनी है और वहाँ पर आपको जिस दिन सबमिट करना है उस, उस दिन का आपको डेट देना है, ठीक है। ये आपको अटेस्टेड कॉपी होता है, ठीक है। सेकंड पॉइंट में आप देख सकते हैं कि attested copy of statement marks every year या semester of the qualifying examination. जो भी आपने प्रीवियस ईयर ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है, अगर आपका सेमेस्टर वाइज है तो सेमेस्टर वाइज का आपको मार्कशीट सबमिट करनी है, या फिर आपका ईयर वाइज है तो भी आपको मार्कशीट सबमिट करनी है। तो जो हिसाब से आपका है उसी हिसाब को वहाँ पर आपको सबमिट करना है। थर्ड नंबर पॉइंट को आप रीड कर सकते हैं कि attested true copy the caste certificate for the competent authority. यहाँ पर आपको जो भी कास्ट सर्टिफिकेट है वो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से एलिजिबिलिटी होना चाहिए। फोर्थ नंबर पॉइंट को आप देख सकते हैं तो attested true copy of latest non creamy layer certificate. तो जो स्टूडेंट आप ओबीसी एनसीएल है, मतलब नॉन क्रीमी लेयर वाले हैं, या फिर ओबीसी या एसबीसी कैटेगरी वाले स्टूडेंट हैं, या फिर डीटीए, एनटीबी, एनटीसी और एनटीडी वाले स्टूडेंट हैं, उनके लिए भी आपको लेटेस्ट आपका होना चाहिए सर्टिफिकेट। मतलब लेटेस्ट का मतलब ये होना चाहिए अंडर टू थ्री मंथ, मतलब जब आप डॉक्यूमेंट सबमिट कर रहे हैं तो थ्री मंथ का होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उसे फिफ्थ नंबर में आप देख सकते हैं कि attested true copy of transfer leaving certificate of previously attended education institution in case of, यहाँ पर समझने की कोशिश कीजिएगा, in case of candidate passing qualifying examination from SPPU Pune University. जो SPPU Pune University से पास कर चुके हैं उसका आपको सर्टिफिकेट देना होगा, ट्रांसफर सर्टिफिकेट बोल सकते हैं या फिर लिविंग सर्टिफिकेट भी बोल सकते हैं, आपको सबमिट करना होगा, ठीक है। सिक्स नंबर पॉइंट में मेंशन कर रखा है attested true copy of migration certificate of previously attended university. और यहाँ पर इंटरेस्टिंग पॉइंट यहाँ पर ये है, in case of candidate passing qualifying examination from other university and Savitribai Phule Pune University, जो अदर यूनिवर्सिटी है वो भी आपको माइग्रेशन सबमिट करना है, और जो SPPU से भी है वो भी उनका भी आपको माइग्रेशन सबमिट करना है। सेवन नंबर पॉइंट में आप देख सकते हैं कि जो फिजिकल हैंडीकैप्ड है, पीएच है, उनके लिए जो डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल होती है वो आपको डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट करना है अथॉरिटी ऑफ अपने डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी से। और लास्ट पॉइंट में देख सकते हैं कि नोट में कि all original certificate will be required during the time of admission counselling. तो आपको जो भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर रहे हो उसका आपके पास ओरिजिनल होना ज़रूरी है, क्योंकि ज़रूरत पे आपको ओरिजिनल भी वेरीफाई होगा। तो यहाँ पर आप फोकस ज़रूर कीजिएगा कि आप जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड कर रहे हो तो आपको सेल्फ अटेस्टेड कॉपी अपलोड कर रहे हो, लेकिन उसका आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए कि ज़रूरत पे आपको यूनिवर्सिटी रिक्वायरमेंट कर सकती है, तो एट द टाइम पे आपको शो करना होगा, वेरीफाई करना होगा, ठीक है। तो जो जो आपका डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट थी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट पे हम चलते हैं, आते हैं मेन पॉइंट पे। तो मेन पॉइंट मैंने आपको बता दिया था कि प्रोसीड टू नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको अपलोड डॉक्यूमेंट कंप्लीट करना है, अपलोड डॉक्यूमेंट आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप अपलोड डॉक्यूमेंट पे क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद आपको एक तरह से नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा और वहीं पर आपको यहाँ पर कुछ एलिजिबिलिटी या फिर कुछ इंस्ट्रक्शन वहाँ पर मेंशन रहता है, आपको यहाँ पर देख सकते हैं लेफ्ट साइड स्क्रीनशॉट देख सकते हैं, उस तक आपको मेंशन रहेगा। वहाँ पर आपको क्या रहेगा, वहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट टाइप रहेगा, वहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा। आप यहाँ पर ब्लू में स्क्रॉल देख सकते हैं, वहाँ पर आपको सिलेक्ट पर क्लिक करना होगा। जैसे आप सिलेक्ट करोगे तो आपको नंबर वाइज आराम से डॉक्यूमेंट्स को सिलेक्ट कर लेना है कि कौन कौन आपका डॉक्यूमेंट्स रिक्वायरमेंट है, मैंने आपको बता दिया। वहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है, जो एक सिलेक्ट करना है, एक सिलेक्ट करने के बाद आप नीचे में देख सकते हैं चूज फाइल पे है, तो चूज फाइल पर क्लिक करना है और जो सिलेक्ट किया है उस फाइल को सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने के बाद आपको सबमिट करना है। इसी तरह से आपको जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं सारे डॉक्यूमेंट को सबमिट कर देना है। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट समझने वाली बात यह है कि आपको सबमिट करने से पहले ये चीज़ को आपको ध्यान रखना ज़रूरी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस पॉइंट को आप अच्छे से रीड कर लीजिए, समझ लीजिए। मैं आपको समझा देता हूँ कि student should upload only the scan copy of their marksheet and other required documents. Link या versions of documents for app like DigiLocker etc will not be accepted. तो यहाँ पर यह बताया गया है कि अगर आप फ़ोन से अपनी डॉक्यूमेंट्स को स्कैन करते हैं और स्कैन करने के बाद और जिस एप्लीकेशन से आप स्कैन कर रहे हैं उसका अगर वाटरमार्क आ जाती है या फिर लोगो आ जाता है या फिर कोई वर्जन आ जाती है तो वहाँ पर आपको यूनिवर्सिटी उस डॉक्यूमेंट्स को एक्सेप्ट नहीं करेगी। तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ कि जो स्टूडेंट कर दिए हैं तो कोई बात नहीं है, जो नहीं किए हैं तो एक बार ज़रूर फोकस कीजिए, मेरी बातों को समझने की कोशिश कीजिएगा कि आप जहाँ भी रहते हैं वहाँ आसपास आपके नियरेस्ट में सर्वे कैफ़े होगा, सर्वे कैफ़े में जा करके ये सारे डॉक्यूमेंट्स को स्कैन करके सबमिट करा लीजिए। उससे फ़ोन से करने की कोशिश मत कीजिए, क्योंकि फ़ोन से करने से क्या होता है ना, वाटर मार्क भी आ जाती है और क्वालिटी भी ख़राब हो जाता है। तो सर्वे कैफ़े में जाइए, ठीक है। अब जैसे ही आप डॉक्यूमेंट को कंप्लीट फिल कर लोगे तो फिल करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि once all the document are uploaded then click and send for department approval button. तो जैसे मैं आपको स्टेप टू स्टेप बता रहा हूँ उसी तरह से आपको करना है, ठीक है। तो जैसे आप डॉक्यूमेंट को सबमिट कर लिए, सबमिट करने के बाद आपको यहाँ पर स्क्रीनशॉट देख सकते हैं और नीचे में देख सकते हैं, नीचे में आपको मेंशन रहेगा सेंड फॉर डिपार्टमेंट अप्रूवल। तो सेंड फॉर डिपार्टमेंट अप्रूवल रहेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। और जैसे ही क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद आपको कुछ टाइम के बाद वहाँ डॉक्यूमेंट जो भी एडमिशन फॉर्म को फिलअप किया, उसके बाद डॉक्यूमेंट सबमिट किया, तो आपको यूनिवर्सिटी वेरीफाई करेगी डॉक्यूमेंट्स को, वेरीफाई या अप्रूवल हो जाएगा। तो अप्रूवल होने के बाद आपको मेंशन कर दिया जाएगा फी पेमेंट का। और बी ऑप्शन में वही बात बताया गया है कि approval your admission from the department, और यहाँ पर देख सकते हैं कि the department will verify the documents approve the admission, जो मैंने बताया यही पॉइंट यहाँ पर मेंशन कर रखा है। और सी पॉइंट में देख सकते हैं कि सी पॉइंट में क्या है, अंडरटेकिंग की बात कहा गया है कि जिस स्टूडेंट का डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल अभी नहीं है तो अंडरटेकिंग में देना चाहते हैं तो वो आपको यूनिवर्सिटी जो है वो आपको फॉर्मेट प्रोवाइड कर दिया जाएगा। और यहाँ पर बताया गया जितना आपका कोर्स का फ़ी है वही कोर्स का आप इंस्ट्रक्शन के हिसाब से आपको कोर्स का फ़ी लगेगा। और यहाँ पर भी आप रीड कर सकते हैं इस पॉइंट को, this year tuition fee Laboratory fee not included in admission challan. जब एडमिशन आपका जब होगा तो वहाँ पर आपको ट्यूशन फ़ी और लेबोरेटरी फ़ी आपको नहीं लगेगी, बाद में आपको लगेगी, बट स्टार्टिंग टाइम में आपको सिर्फ आपको एडमिशन चलान लगेगा, एडमिशन फ़ी लगेगा। जो उस कोर्स में आपने अप्लाई किए हैं उस कोर्स का ओनली फॉर फी लगेगा। बाकी सेकंड नंबर पॉइंट को भी आप रीड कर सकते हैं और थर्ड नंबर पॉइंट को भी रीड कर सकते हैं। ये स्कॉलरशिप का है, जिस स्टूडेंट का महाराष्ट्र स्टूडेंट का स्कॉलरशिप मिलती है, रिजर्वेशन मिलती है, तो उस स्टूडेंट के लिए तो वो भी रीड कर सकते हैं। और लास्ट जो पॉइंट यहाँ पर देख सकते हैं, मेन इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है, student should pay the fee online using debit card. आपको जो फी पेमेंट करना है वो आपको ऑनलाइन ही करना है, या फिर आप डेबिट कार्ड से कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से कर सकते हैं। और फी पेमेंट करने के बाद आफ्टर पेइंग, मतलब फी पेमेंट करने के बाद आपको जो रिसिप्ट होगा वो आपको डाउनलोड करके रख लेना है अपने पास, क्योंकि वह जरूरत पे बहुत काम आएगी, काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है वो फी रिसिप्ट। अब सबसे लास्ट पॉइंट समझने वाली बात यह है कि बहुत सारे स्टूडेंट, बहुत सारे स्टूडेंट जो मेल कर रहे थे, मैसेज कर रहे थे कि लास्ट डेट कब तक है, last day payment of merit list या ओपनिंग ऑफ वेटिंग लिस्ट, उसका क्या यहाँ पर देख सकते हैं कि टेन सितंबर तक आपका लास्ट डेट है। टेन सितंबर से पहले आपको सारे फी पेमेंट कंप्लीट कर लेना है, जिसका मेरिट लिस्ट में नेम आ गया है, या एमएससी केमिस्ट्री हो, एमएससी फिजिक्स हो, एमएससी मैथमेटिक्स हो, यहाँ पर सबका एडमिशन प्रोसीजर सेम ही रहने वाला है। तो सबका सब देख सकते हैं, सब वॉच कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो आपके पास टेन सितंबर का टाइम है, टेन सितंबर से पहले आपको सारा एडमिशन प्रोसीजर को कंप्लीट कर लेना है, कर लेना है और अपना फी पेमेंट भी कर लेनी है। और लास्ट पॉइंट में आप देख सकते हैं कि the waiting list will be open operated till fifty September. जिस स्टूडेंट का कोर्स में आपका वेटिंग लिस्ट शो नहीं कर रहा है तो उसका फिफ्टीन सितंबर से आपका वेटिंग लिस्ट शो करने लगेगा। I hope आपका पूरा एडमिशन प्रोसीजर समझ में आ गया होगा, पूरा डिटेल वाइज में आपको समझ में आ गया होगा। अब इसके बाद मैं आपको बताने वाला हूं कि आपका MSc specially for MSc chemistry वाला स्टूडेंट के लिए कि कोर्सेज के कितने फ़ी लगेंगे, क्योंकि एमएससी केमिस्ट्री के अंदर स्पेशलाइजेशन बहुत सारे होते हैं, चार से पाँच स्पेशलाइजेशन देखने को मिलती है। ईच स्पेशलाइजेशन में आपको पर एनम कितना फ़ी लगती है, कितना फ़ी आपको पे करने होते हैं, तो पूरा डिटेल वाइज मैं आपको बताने वाला हूँ। प्लीज़ वीडियो को एंड तक ही वॉच कीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कोर्स फी पर एनम का, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एमएससी केमिस्ट्री के अंदर बहुत सारे स्पेशलाइजेशन होते हैं, डिफरेंट स्पेशलाइजेशन होते हैं, और यहाँ पर एप्लीकेशन फी भी देख सकते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट आप देख सकते हैं बायोकेमिस्ट्री। आपको पता ही है कि स्पेशलाइजेशन एमएससी केमिस्ट्री के अंदर आपको सिक्स स्पेशलाइजेशन होता है। पहला आपको बायोकेमिस्ट्री होता है, सेकंड इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री होता है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री होता है, फिजिकल केमिस्ट्री होता है, एनालिटिकल केमिस्ट्री होता है, और लास्ट में आपका मेडिसिनल केमिस्ट्री होता है। तो फर्स्ट पॉइंट में आप देख सकते हैं बायोकेमिस्ट्री का। तो बायोकेमिस्ट्री का फी कितना है विद इन महाराष्ट्र, जो महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं उसका जो फी है सेवन थाउजेंड फोर्टीन रुपीज़ आपका फी है, और जो आउट ऑफ महाराष्ट्र है उसका twelve thousand seven hundred sixty four rupees आपको फी है। सेकंड में आप देख सकते हैं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री वाला स्टूडेंट, जिसका स्पेशलाइजेशन इनऑर्गेनिक है और जिसका मेरिट लिस्ट के अंदर, जिस स्टूडेंट का मेरिट लिस्ट के अंदर आपका अलॉट हुआ है इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फी देख सकते हैं विद इन महाराष्ट्र आपको सेवन थाउजेंड फोर्टीन रुपीज़ है और out of Maharashtra twelve thousand seven hundred sixty four rupees है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री वाला स्टूडेंट यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको जो विद इन महाराष्ट्र जो है वो सेवन थाउजेंड फोर्टीन रुपीज़ फी है, आउट ऑफ महाराष्ट्र आपको twelve thousand seven hundred sixty four rupees है। फिजिकल केमिस्ट्री वाला स्टूडेंट यहाँ पर देख सकते हैं कि सेवन थाउजेंड फोर्टीन रुपीज़ आपको महाराष्ट्र वाला स्टूडेंट का है और आपको आउट ऑफ महाराष्ट्र वाला स्टूडेंट यहाँ पर देख सकते हैं twelve thousand seven hundred sixty four rupees है। अब आते हैं मेन इंपॉर्टेंट के बाद एनालिटिकल केमिस्ट्री और मेडिसिनल केमिस्ट्री। तो एनालिटिकल केमिस्ट्री और मेडिसिनल केमिस्ट्री के अंदर SPPU के अंदर फी जो होता है काफ़ी ज़्यादा होती है as compare physical, organic, inorganic and biochemistry. तो एनालिटिकल केमिस्ट्री का आप देख सकते हैं सेल्फ सपोर्टिंग जो कोर्सेज होता है एनालिटिकल केमिस्ट्री का, वो आपको विद इन महाराष्ट्र, जो महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं उसका twelve thousand five hundred fourteen rupees है और जो आउट ऑफ महाराष्ट्र है वो twenty three thousand seven hundred sixty four rupees है, ठीक है। और जो मेडिसिनल केमिस्ट्री से है, जो मेडिसिनल केमिस्ट्री में करना चाहते हैं एमएससी केमिस्ट्री के अंदर, तो उसका जो फी है twenty nine thousand five hundred fourteen rupees है और आउट ऑफ महाराष्ट्र fifty seven thousand seven hundred sixty four rupees है, ठीक है। अब लास्ट पॉइंट यहाँ पे इंटरेस्टिंग वाली बात यह है फॉर एमएससी मेडिसिनल केमिस्ट्री वाले स्टूडेंट के लिए, for industrial sponsored candidate fifty seven thousand seven hundred sixty four rupees आपको लगेगी बोथ, मतलब कि दोनों को लगेगी within Maharashtra and out of Maharashtra, दोनों को आपका सेम फी लगेगा seven fifty seven thousand seven hundred sixty four rupees, जिसका स्पॉन्सर इंडस्ट्रियल है। और नॉर्मल अगर मेडिसिनल करना चाहते हैं, सेल्फ सपोर्टिंग कोर्सेज करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पर विद इन महाराष्ट्र 29,000 और आपको आउट ऑफ महाराष्ट्र 57,764, ठीक है। और नोट में मेंशन कर रखा है ये कोर्स जो है अब रिवाइज भी होता है फ्यूचर में, बट अप्रोक्स जो होता है आपको सेम ही रहता है, ज़्यादा कोई डिफरेंट नहीं होता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट समझने वाली बात यह है एलिजिबिलिटी। तो जिस स्टूडेंट का मेरिट लिस्ट में नेम आ गया है तो पहले आप एलिजिबिलिटी ज़रूर फोकस कीजिएगा। तो जो स्टूडेंट बीएससी केमिस्ट्री किया है, बीएससी बायोकेमिस्ट्री किया है, तो वो एलिजिबल है एमएससी केमिस्ट्री के लिए किसी भी स्पेशलाइजेशन के अंदर, ठीक है। और ओपन कैटेगरी में 50% अगर रहेगा तो चलेगा, और रिजर्व में भी रहेगा 45% तो भी ओके, कोई दिक्कत नहीं है, आपको 100% एलिजिबिलिटी कंफर्म ओके है। अब दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट पे आते हैं नंबर ऑफ सीट। तो आपको पता है कि नंबर ऑफ सीट जो होते हैं केमिस्ट्री के अंदर 135 आपको नंबर ऑफ सीट देखने को मिल जाती है। तो बहुत सारे स्टूडेंट जो सवाल करते हैं, क्वेश्चंस करते हैं, महाराष्ट्र वाला स्टूडेंट के कितने रिजर्वेशन होते हैं और आउट ऑफ महाराष्ट्र वाला स्टूडेंट का कितने सीट में रिजर्वेशन मिलती है। तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 70% student of Savitribai Phule Pune University and 30% student for other than Savitribai Phule Pune University. तो यहाँ पर समझने की कोशिश कीजिए, जो आपको 70% जो है, जो स्टूडेंट प्रीवियस प्रोग्राम या बीएससी या बैचलर SPPU से किया है तो उसका 70% रिजर्वेशन सीट में मिलती है। और जो स्टूडेंट SPPU से नहीं किया है, अदर यूनिवर्सिटी से किया है, तो उसको 30% आपको रिजर्वेशन सीट में मिलती है। तो यहाँ पर समझने वाली बात यह है। तो अदर में क्या होता है कि अदर में जरूरी नहीं कि सिर्फ आउट ऑफ महाराष्ट्र वाला स्टूडेंट, अदर के मतलब ये है, इसमें महाराष्ट्र वाले स्टूडेंट भी आते हैं और आउट ऑफ महाराष्ट्र वाले स्टूडेंट भी आते हैं। तो बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट होते हैं कि जो महाराष्ट्र में तो रहते हैं लेकिन SPPU से नहीं करके किसी और यूनिवर्सिटी से करते हैं, तो वो आपका अदर यूनिवर्सिटी में काउंट आता है। 30% के अंदर वो स्टूडेंट इंक्लूड होते हैं और आउट, आउट ऑफ महाराष्ट्र वाले स्टूडेंट भी इंक्लूड होते हैं। अगर हम बात करें कि 70% कितने सीट होते हैं, तो 70% जो होगा वो 94 या 95 सीट होते हैं आउट ऑफ 135 में। और 30% जो सीट होते हैं, 30% जो सीट होते हैं वो 40 सीट होते हैं या 41 सीट होते हैं आउट ऑफ 135 में, ठीक है। तो दोस्तों अब हम बात करने वाला हूं लेबोरेटरी फी कितने लगने वाली है और ट्यूशन फी कितने लगने वाली है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं पीजी कोर्सेज वाले साइंस एंड टेक्नोलॉजी, और फर्स्ट में देख सकते हैं एमएससी ऑल सब्जेक्ट, जो एमएससी किसी भी सब्जेक्ट से हैं, साइंस से हैं, MSc chemistry, MSc physics, MSc mathematics, किसी भी सब्जेक्ट से हैं जो साइंस से बिलोंग करते हैं, तो एमएससी ऑल सब्जेक्ट उसका ट्यूशन फी और आपका लेबोरेटरी फी कितने लगने वाली है। तो ट्यूशन फी आपको three thousand two hundred fifty rupees आपको फी लगने वाली है ट्यूशन फी, और लेबोरेटरी फी जो आपको लगने वाली है वो थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज़ आपको फी लगने वाली है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसको आप समझ सकते हैं कि आपका फ़ी कितने लगने वाली है। तो बहुत से स्टूडेंट जो कन्फ्यूजन था कि हमें फ़ी कितना पे करना होगा, तो मैंने आपको बता दिया। तो स्टार्टिंग में आपका कोर्स का ही फ़ी पेमेंट करना है, उसके बाद आप एडमिशन ले लोगे तो उसके बाद आपको ट्यूशन फ़ी और आपका लेबोरेटरी फी फी पेमेंट करना होगा। आई होप आप इस वीडियो से शुरू से लेकर एंड तक आप वॉच किए होंगे तो ज़रूर आपको समझ में आ गया होगा। आई होप आपकी पूरी क्वारी सोल्व हो गई होगी। अभी भी कोई क्वारी बचती है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूंगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो जरूर लाइक कीजिएगा, और जो न्यू, जो नए चैनल पर विजिट कर रहे हैं प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स।